नमस्कार दोस्तों, इतिहास के पन्नों से गुर्जर वीर वीर गाथा, महाराजा अजयपाल व बालमूलराज ग्यारह सौ चौहत्तर ईस्वी से ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी तक। गुर्जर सम्राट कुमारपाल के बाद उसका भतीजा अजयपाल गुर्जरेश्वर बना। उसकी रानी का नाम नायिका देवी था। अजयपाल की शीघ्र ही मृत्यु हो गई। उसके बाद उसका छोटा सा बच्चा बालमूलराज गुर्जरेश्वर बना और उसकी माता महारानी नायिका देवी व भीमदेव उनके संरक्षक बने। उसकी बाल्यावस्था से लाभ उठाकर सामंतों ने अग्रणीय अजमेर के चौहान आदि ने शरारत आरंभ कर दी। सोमेश्वर चौहान ने अपनी लड़की मेवाड़ के समर सिंह गहलोत को ब्याह दी और लड़के पृथ्वीराज की सगाई आबू के जैतसी परमार की लड़की से पक्की करके चौहानों, गहलोतों व परमारों का गुर्जरेश्वर के विरुद्ध संगठन कर, कर दिया। मालवा के परमार भी विद्रोही हो गए। वे सभी गुर्जरेश्वर की अधीनता से मुक्ति चाहते थे। बालमूलराज ने बालमूलराज के संरक्षक भीमदेव द्वितीय ने इस गठबंधन का विरोध किया और जैतसो परमार से कहा कि वह अपनी लड़की की शादी सोमेश्वर के पुत्र पृथ्वीराज से न करे, परंतु वह नहीं माना और भीमदेव को परमारों, गहलोतों व चौहानों की सम्मिलित शक्ति से युद्ध करना पड़ा। यह आपसी भयानक युद्ध ग्यारह सौ सतहत्तर ईस्वी में आबू चंद्रावती के निकट हुआ। भीमदेव द्वितीय ने उन सबको पराजित करके चंद्रावती पर अधिकार कर लिया और उसके मुखिया सोमेश्वर चौहान को युद्ध भूमि में मार गिराया। परंतु सोमेश्वर का पुत्र पृथ्वीराज परमार कुमारी को लेकर अजमेर पहुंचने में सफल हुआ और अजमेर का शासक बना। उस सफलता के विषय में उसके दरबार में कवियों ने गुर्जरेश्वर का मान भंग आदि कविताएं गाई। भीमदेव ने परमारों, गहलोतों व चौहानों आदि को अपने अधीन करने व गुर्जर देश के इन बिखरे हुए भागों को फिर से एक झंडे के नीचे लाने के विचार से अपनी सेना संगठित की। उसी समय ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में गजनी के बादशाह गयासुद्दीन के भाई शहाबुद्दीन गौरी ने भारत पर अपना प्रथम हमला किया। गौरी ने नाडुल के छोटे से चौहान राज्य पर अपना हमला करके नगर को लूटा और मंदिर को तोड़ डाला। पृथ्वीराज और उसके सहयोगी तमाशा देखते रहे। उन्होंने अपनी भलाई इसी में समझी कि पाटन गुजरात के गुर्जरेश्वर की शक्ति मुसलमानों से टकराकर अक्षीण हो जाए। भीमदेव यह समाचार सुनते ही सिंह समान गरजता हुआ गुर्जर सेना के साथ आक्रमणकारी का दमन करने के लिए रवाना हुआ। महारानी नायिका देवी भी बालक बालमुराज को गोद में बैठा वह हाथी पर सवार होकर युद्ध भूमि में पहुँची। कई दिन रात के घोर संयम संग्राम के बाद गौरी बुरी तरह पराजित हुआ। उसके भारी संख्या में सैनिक मारे गए और वह घायल होकर गजनी भाग गया। गुर्जर वीरों की विजय हुई और वे अपनी परंपरा के अनुसार भारत की रक्षा करने में सफल हुए, परंतु उसी समय बालक बालमुराज की मृत्यु राजमाता नायिका देवी की गोद में हो गई। उस समय के वृत्तांतों पर नायिका देवी लेखक धूमकेतु नामक पुस्तक उपलब्ध है। गुर्जरेश्वर महाराज भीमदेव द्वितीय ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी से बारह सौ चालीस ईस्वी तक बालमुराज के बाद भीमदेव द्वितीय सन ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में पाटन की गद्दी पर बैठा। उसकी रानी लीलावती चौहान वंश की थी। उसका प्रधान सेनापति व मंत्री जगदेव प्रतिहार था। जगदेव प्रतिहार कन्नौज के महान गुर्जर सम्राटों का वंशज था, जो कन्नौज के पतन के बाद गुर्जर देश में आ बसे थे। आजकल आजकल उनके वंशज बढ़ाने या बढ़ाने अर्थात बड़े और डोडिये या डेडिये अर्थात डोडीवान या प्रतिहार हैं। भीमदेव द्वितीय के दूसरे सेनापति जय सिंह, वस्तुपाल, लवण प्रसाद और वीर धवल आदि अधिक प्रसिद्ध हैं। भीमदेव द्वितीय गुर्जर देश के केवल उसी भाग का महाराज था जो अब गुजरात कहलाता है। शेष क्षेत्र मालवा, मेवाड़, अजमेर आदि उस समय स्वतंत्र हो गए थे, अर्थात गुर्जर देश की एकता भंग होकर अब वह राजमुलाना, राजपुताना राजपुताना व गुजरात नामक दो भागों में बंटने के लिए तैयार हो रहा था। अजमेर का पृथ्वीराज चौहान, चौहानों, गहलोतों व परमारों का उनका राज्य अजमेर, दिल्ली जो पहले तंवरों के अधीन था और पटियाला व कांगड़ा तक फैला हुआ था। कन्नौज के जयचंद, गहदवाल और महुआ बुंदेलखंड का चंदेला परमाल उसके लगातार हमलों से परास्त होकर शक्तिहीन हो गए थे। जयचंद की लड़की संयोगिता की कहानी सर्वविदित है। अतः पृथ्वीराज थोड़े ही समय में उत्तर भारत की प्रमुख शक्ति बन गया था। पृथ्वीराज ने अपने पिता का बदला लेने के लिए गुजरात पर हमला किया, परंतु भीमदेव द्वितीय के प्रधान सेनापति जगदेव प्रतिहार ने उसको बुरी तरह परास्त किया। बाद में भीमदेव द्वितीय की महारानी लीला देवी, जो चौहान वंश की थी, ने पृथ्वीराज व भीमदेव में सुलह करा दी। पृथ्वीराज ने गजनी के बादशाह गयासुद्दीन गोरी को ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तरावड़ी के युद्ध में परास्त किया था, परंतु अगले ही वर्ष ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी ने घोर संग्राम के बाद पृथ्वीराज को मारकर दिल्ली पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार भारत में मुस्लिम साम्राज्य स्थापित हो गया। भीमदेव द्वितीय उस समय यादव राजा भीलम के हमलों से गुजरात की रक्षा कर रहा था। इसके बाद मुसलमानों ने कन्नौज, महोबा, त्रिपुरी, ग्वालियर, बिहार तथा बंगाल आदि बहुत ही बड़े दिन, बहुत ही थोड़े दिनों में विजय करके समस्त हिंदू राजवंशों का अंत करके मुस्लिम साम्राज्य भारत में स्थापित किया। इन सभी प्रांतों से राठौर, कछवाहे, पाल, सेन, कलचूरी, चंदेले आदि बहुत से अन्य जातियों के लोग मुसलमानों के आक्रमणों व आतंकों से भयभीत होकर गुर्जर देश के मेवाड़, अजमेर, मारवाड़ व मालवा इत्यादि भागों में भाग भाग कर आ बसे और यहाँ के गहलोत, चौहान व परमार आदि राजाओं व सैनिकों से मिलकर शादी संबंध स्थापित कर लिए और इस प्रकार भिन्न भिन्न जातियों की मिश्रित जाति का नाम राजपूत हुआ। इसमें शेखावत व आदिवासी भी स्थित मिश्रित थे। गुजरों के परमार, गहलोत, चौहानों आदि वंशों के लोग भारी संख्या में राजपूत बने, परंतु इन्हीं चौहान आदि वंशों के जिन गुजरों ने भिन्न भिन्न जातियों के साथ संबंध जोड़कर राजपूत बनना उचित न समझा, वे गुर्जर ही रहे। उन्होंने अपनी बस्तियों के संग बनाकर गणराज्य स्थापित कर लिए। राजपूत जाति के सामंतों व शासकों के कारण अब गुर्जर देश का मुख्य भाग राजपूताना हो गया। भीमदेव द्वितीय की सत्ता के अधीन देश गुजरात व उसके सभी सामंत गुर्जर ही थे तथा राजपूताना में भी गुजरों की बस्तियों के संग थे। भीमदेव द्वितीय को अपने लंबे शासनकाल ग्यारह सौ अठहत्तर बारह सौ चालीस ईस्वी में गुजरात की रक्षा के लिए अगणित युद्ध करने पड़े। शहाबुद्दीन गौरी के सेनापति कुतुबुद्दीन ने ग्यारह सौ सतानवे ईस्वी में आक्रमण किया और पाटन नगर तक मार काट करता हुआ बढ़ता गया, परंतु भीमदेव द्वितीय के सेनापतियों ने उसे मार भगाया। उसके पश्चात दिल्ली के बादशाह अल्तमश ने राजपूताना की सभी रियासतों को पराजित करके गुजरात पर आक्रमण किया, परंतु करारी हार के बाद वापिस लौटना पड़ा। दक्षिण में देवगिरी के यादवन के भी गुजरात पर भयानक हमले लगातार हो रहे थे, परंतु बिल्लभ, जयतुंग व सिंघन तीनों यादव राजाओं को भीमदेव के सेनापतियों लवण प्रसाद व वस्तुपाल आदि ने बार बार हराया और उनके सभी हमलों को पछाड़ कर बार बार गुजरात की रक्षा की। मालवा के परमारों विंध्या वर्मा व सुभट वर्मा को भी बार बार हरा कर लौटना पड़ा। मारवाड़ के सरदारों ने भी गुजरात पर आक्रमण किए, परंतु उनको भी मुँह की खानी पड़ी। इस प्रकार चारों तरफ़ के आक्रमणों और लगातार युद्धों में गुजरों के लाखों वीर काम आए। जय हिंद, वंदे मातरम। प्रिय दोस्तों, Hamara Bharat यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने सुझाव ज़्यादा से ज़्यादा दे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।